नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं जज़बाद 24 आईए नदर डालते हैं आज की बड़ी ख़बर पर अविनाश्ट तिवारी की खोजी थ्रिलर सीरीज काला का ट्रेलर रिलीज हो गया है आगामी खोजी थ्रिलर श्रिंखला काला के निर्माताओं ने शुकरवार को आधिकारिक ट्रेलर का अनावरण किया OTT प्लेटफॉर्म डिजनी प्लस हॉट स्टार ने इंस्टाग्राम पर ट्रेलर साजा किया जिसे उन्होंने कैप्शन दिया दुनिया को अपने कबजे में करना है तो मुठी कसलो 15 सितंबर से हॉट स्टार स्पेशल पर काला स्ट्रीमिंग देखें काला की दुनिया बेजोय नामबियर द्वारा निर्मित और निर्देशित है और भूशन कुमार, किशन कुमार और बेजोय नामबियर द्वारा निर्मित है और 15 सितंबर 2023 को विशेश रूप से बिजनी प्लस हॉट स्टार पर रिलीज होगी श्रिंखला में अविनाश तिवारी, रोहन विनोद महरा, निवेथा पितुराज, ताहेर शबीर, जितिन गुलाटी, एलिशा मेयर, हितेन तेजवानी, सहित अन्यकालाकार है शो के बारे में बात करते हैं निर्देशक नैमबार ने कहा काला अपराध और विश्वास घात की पर्तों को उधेरते हुए, रिवर्स हवाला के दाइरे में उतरता है बंद दर्वाजों के पीछे, छाया में, पैसा अपनी खुद की जिंदगी लेता है विश्वास घात, बदला लेने में उल्चा हुआ है और सत्ता की भूग आपको शुरू से अन तक बांदे रखेगी, बिजनी प्लस हॉट स्टार के काला में आई भी अधिकारे रुतिक बनरजी की भूमी का निभाने वाले अविनास दिवारी ने कहा अविनेता के रूप में हम अकसर भावनाओं और कहानियों के मिश्रण में डूब जाते हैं लेकिन काला ने मुझे सत्ता और भ्रष्टाचार के बिलकुल नए अस्तर से परिचित कराया इसने मुझे वास्तों में जबजोर कर रख दिया बेजोय नामबियर ने काला में अपराद की एक ऐसी दुनिया गड़ी है जो ठोस अनुसंधान द्वारा समर्थित है जिसकी गहरी जटिलताओं के केंद्र में रुत्विक हैं या देखना वह कैसे इस दुनिया का सामना करता है और अपने जीवन के बारे में खोज करता है या एक रुमांच कारे मिनट की आकरशक मानविय कहानी है मैं इस यात्रा और काला की कई परतों को आप सभी को देखने के लिए उत्साहित हूँ जो जल्द ही डिजने प्लस हॉट स्टार पर आ रही है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमशकार और बने रहे जजबा 24 पर ऐसे ही लेटिस्ट न्यूज अब्डेट के लिए हमारे चानल जजबा 24 को सब्सक्राइब करें और तोरन टोन्टिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें अगर आप हमारे न्यूज को फेस्बुक के मादियम से देख रहे हैं तो हमारे पेश को फॉलू करें धन्यवाद